To Phaadi Electrician this is Rajat Chauhan. दोस्तों, आज का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। दोस्तों, आज हम discuss करेंगे electric generation transmission and distribution. आज हम पढ़ेंगे कि बिजली कैसे बनती है। Transmission और डिस्ट्रीब्यूशन की आगे की बात है। पहले Transmission होगी, फिर डिस्ट्रीब्यूट होगी, फिर हम तक पहुंचेंगे। तो पहले जनरेशन के बारे में पढ़ते हैं कि कैसे हम बिजली को जनरेट करते हैं और उनके सोर्सेज कौन-कौन से हैं जिनसे बिजली उत्पन्न की जाती है, जैसे natural sources, artificial sources, sources. तो मैं आपको नेचुरल सोर्सेज के बारे में पढ़ाऊंगा और आर्टिफिशियल सोर्सेज के बारे में बताऊंगा कि बिजली कैसे उत्पन्न की जाती है। तो पहले मैं आपको बता दूं कि आपको तो पता है यार, बिजली का इंडिया में बहुत ज़्यादा डिमांड हो रही है, डे बाय डे इसके ऊपर सर्च हो रहा है। साइंटिस्ट मैक्सिमम नेचुरल सोर्सों के ऊपर सर्च कर रहे हैं कि इनका फ़ायदा उठाया जाए, जैसे solar energy, wind energy, tidal energy, बहुत ज़्यादा एनर्जी है यार, उनका फ़ायदा उठाया जाए। पर हमें नेचुरल सोर्स से इतना फ़ायदा नहीं मिल रहा है। आपको तो पता है सूरज क्या डेली चमकता है, कभी बादल होते हैं, कभी बारिश होती है, तो हम मतलब एट ए टाइम कर सकते हैं सूरज से। जैसे विंड एनर्जी वो भी कभी कभार चलती है, टाइडल एनर्जी वो भी ज्वार भाटा होते हैं जो समुद्र में उठते हैं वो भी कभी कभार चलते हैं। तो मैक्सिमम आदमी आर्टिफिशियल एनर्जी के ऊपर ही डिपेंड है, जैसे आपका कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया, थर्मल एनर्जी होगी, इनके ऊपर डिपेंड है। तो आज हम सबसे पहले नेचुरल सोर्सों के बारे में पढ़ेंगे कि इनसे कैसे बिजली प्राप्त की है। तो दोस्तों, ये है आपकी प्राइमरी सोर्स जो प्रकृति से उत्पन्न की जाती है, जो बिजली प्रकृति नेचर से उत्पन्न की जाती है, जैसे सन, सन से सोलर एनर्जी, विंड, हवा, विंड एनर्जी, ज्वार भाटा जो मैं अभी discuss किया, समुद्र में उठते हैं उनसे एनर्जी पी पाई जाती है। पर इनका मेन डिसएडवांटेज ये है, इनसे हम लगातार एनर्जी नहीं पा सकते। तो ये है आपके एग्जाम्पल सन, विंड एंड ज्वार भाटा। सूरज, सूरज सोलर एनर्जी, आपको तो पता है यार, सोलर एनर्जी से बहुत, जैसे पहले सोलर कुकर होते थे उसमें भी वो सोलर एनर्जी होती थी, सूरज पड़ता था, चावल बनते थे। और अभी तो मैक्सिमम लोग पानी, मतलब पानी को गर्म करने के लिए भी इसी का यूज़ कर रहे हैं, सन का। जो यार होते नहीं यार, टेरिस के ऊपर रखे जाते हैं बड़े बड़े टैंक और पाइपें होती है सोलर की, उसमें वो सेम ही, वो सेम प्रोसेस है उसका, वो सूरज की एनर्जी बढ़ती है उसके ऊपर, वो आगे कन्वर्ट होती है। ऐसे मतलब याद रख लेना आप, मतलब ऐसा ही प्रोसेस होता है। और ये आपकी है विंड एनर्जी, ये तो आपको भी पता है, जैसे ऊंची ऊंची पहाड़ी होगी वहाँ पे यूज़ किया जाता है इसका, और ज्वार भाटे तो समुद्र में ही उठते हैं। तो ये थे आपके प्राइमरी सोर्स और इनका लगातार यूज़ नहीं कर सकते हम, इनकी मेन डिसएडवांटेज है। और आप नेक्स्ट पढ़ेंगे सेकेंडरी सोर्स कौन कौन से हैं बिजली बनाने के। तो दोस्तों ये हैं आपके सेकेंडरी सोर्स वाटर, कोयला, ऑयल और गैस। और अब आप सोच रहे होंगे कि वाटर कैसे आ गया यार, वाटर तो नेचर में मिलता है, नेचुरल सोर्सेज है। वाटर का ये है, इसका हम बार बार यूज़ कर सकते हैं।
आपको तो पता है यार, जैसे प्रोजेक्ट लगे हैं, जैसे एज प्रोजेक्ट है, जब पानी आता है ऊपर से टरबाइन के ऊपर पड़ता है तो उस पानी को जब डिवोटर होता है तो उसी पानी को दोबारा यूज़ कर सकते हैं। पर कोयला ऐसी चीज़ है, अगर एक बार जल गया तो हम दोबारा उसको यूज़ नहीं कर सकते। ऑयल, डीजल ऑयल, जैसे शादियों ब्याह में जो जनरेटर लगे होते हैं, वो भी क्या है, वो उसी का काम है, मतलब कन्वर्ट इनटू इलेक्ट्रिक एनर्जी, उसी में भी ऑयल पड़ता है, तो वो भी एक बार जल गया तो दोबारा हम यूज़ कर नहीं सकते। गैस एक बार मतलब डिफ्यूज़ होगी तो दोबारा हम इसका यूज़ कर नहीं सकते। तो वाटर एक कौन सी एनर्जी आपकी, यानी नवीकरणीय एनर्जी के बारे में discuss करेंगे, फिर आपको पूरा पता लग जाएगा कि प्राइमरी सोर्स कौन से हैं और सेकेंडरी सोर्स कौन से हैं। आइए इनके बारे में discuss करते हैं। तो दोस्तों ये है renewable energy यानी नवीकरणीय ऊर्जा, जिस एनर्जी को हम बार बार इस्तेमाल कर सकते हैं। हाइड्रो पावर प्लांट बार बार यूज़ कर सकते हैं यार, सोलर एनर्जी बहुत बार बार यूज़ कर सकते हैं, विंड एनर्जी लिख लेना कॉपी पे, टाइडल एनर्जी ज्वार भाटा वगैरह अभी discuss की, जियोथर्मल एनर्जी, बायोमास एनर्जी जो प्लांट और एलिमेंट का ऑर्गेनिक प्लांट जो अब मरते हैं फिर हजारों साल बाद निकलते हैं, ऐसा वैसा कुछ होता है इसमें बायोमास एनर्जी है वो, उसका भी हम बार बार यूज़ कर सकते हैं। और ये फ्री एंड इनफाइनाइट रिसोर्सेज हैं, इनका कोई अंत नहीं है यार, पानी का कोई अंत नहीं है यार, बार बार यूज़ कर, सोलर एनर्जी का भी कोई अंत नहीं है, यूज़ तो कर सकते हैं बार बार। और हाइड्रो पावर से तो यार इंडिया में तो बहुत ही ज़्यादा जनरेट हो रही है बिजली, और मैक्सिमम बिजली सबसे ज़्यादा जनरेट करते हैं हम कोयला से, थर्मल पावर प्लांट मैक्सिमम मतलब बिजली जनरेट की जाती है इंडिया में, याद रख लेना कोयला से। और इस एनर्जी को हम क्लीन एनर्जी बोलते हैं, क्लीन एनर्जी, साफ सुथरी एनर्जी कौन सी है? अगर ऐसे पेपर में आ गया आपके ऊपर क्वेश्चन
आपके ऊपर कहाँ आना क्वेश्चन क्वेश्चन के ऊपर क्वेश्चन आना सॉरी सॉरी।
आना, क्वेश्चन आ गया अगर पेपर में कि क्लीन एनर्जी कौन सी है, साफ एनर्जी, बिल्कुल साफ सुथरी एनर्जी, आपके पास ऑप्शन होगी हाइड्रो पावर एनर्जी होगी, जैसे दो नॉन renewable एनर्जी के एग्जांपल दे देंगे तो आपका आंसर होगा ये हाइड्रो पावर एनर्जी, या सोलर एनर्जी दे देंगे, या विंड एनर्जी दे देंगे, या टाइडल एनर्जी दे देंगे, या जियो थर्मल एनर्जी दे देंगे। मतलब सबसे क्लीन एनर्जी होती है, याद रख लेना, सबसे क्लीन एनर्जी, साफ सुथरी एनर्जी कौन सी है, renewable energy. और ये इस एनर्जी को हम बार बार इस्तेमाल कर सकते हैं, याद रखना, बार बार इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हम discuss करेंगे नॉन renewable एनर्जी के बारे में। पॉइंट हमारा नॉन renewable एनर्जी यानी अनवीकरणीय एनर्जी, अनवीकरणीय ऊर्जा, और लिखा नहीं, अनवीकरणीय ऊर्जा।
दोस्तों इसको राइट कर लेना आप कॉपी के ऊपर। जिस एनर्जी को एक बार यूज़ करके दोबारा इस्तेमाल नहीं कर सकते, जैसे कोयला एक बार जल गया तो दोबारा यूज़ नहीं कर सकते, पर इंडिया में बहुत ही भरपूर मात्रा में इसका यूज़ किया जाता है बिजली बनाने में, थर्मल पावर प्लांट में जलाया जाता है, स्टीम बनाई जाती है, पानी पानी बॉयल होता है, फिर पानी जब बॉयल होता है तो वो स्टीम जाती है और टरबाइन के ऊपर पड़ती है, टरबाइन रोटेट रोटेट होता है, ऐसे ऐसे बनती है बिजली। तो कोयल का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, कोयला सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है इंडिया में। Petroleum, nuclear energy, nuclear energy इससे ज़्यादा इससे ज़्यादा फ़ायदा है न्यूक्लियर एनर्जी का, हमें बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा है। तो इसकी मेन डिसएडवांटेज ये है, जैसे अगर यहाँ गांव में कहीं भी आपने किसी पहाड़ी के ऊपर न्यूक्लियर पावर प्लांट ओपन कर दिया, खोल दिया, मतलब प्रोजेक्ट सेटअप कर दिया, तो उसकी मेन डिसएडवांटेज ये है, जैसे अगर एक बार ये लीक हो गया या फट गया तो इसके अराउंड में जितने भी एरिया होंगे ना वो सभी ब्लास्ट हो जाएंगे, क्योंकि इसमें यूरेनियम थोरियम एलिमेंट पाया जाता है और वो बहुत ही हार्मफुल होता है, बहुत ही हार्मफुल। इसका मेन एडवांस ये है, जैसे कि अगर आप ऐसा कुछ क्वेश्चन था कि सत्ताईस सौ न्यूक्लियर एनर्जी के मेन एडवांस ये है, जैसे अगर आपने एक किलो यूरेनियम जलाया बिजली बनाने के लिए, मान लो दो तीन मेगावाट बिजली बनाने के लिए आपने एक किलो यूरेनियम के किया, कन्वर्शन किया, तो आपको सताईस सौ क्विंटल जलाना पड़ेगा, तभी आप तीन मेगावाट बिजली फाइंड मतलब पाएंगे। देख लीजिए कितना कितना फर्क है यार, कितना कोयला जलाना पड़ेगा, सत्ताईस सौ क्विंटल यार, नहीं एक किलो, तो कितना फर्क है यार। न्यूक्लियर एनर्जी का ज़्यादा फायदा है। यह तो यहाँ इंडिया में तो बहुत ही एक दो शायद दो या तीन प्रोजेक्ट होंगे इसके, पर बाहर जैसे जापान हो गया, चाइना में मैक्सिमम न्यूक्लियर एनर्जी का यूज़ किया जाता है। और इंडिया में है यूरेनियम भी है और थोरियम भी है, पर इसका यूज़ तो आपको पता है बम बम बनाने में होता है, जैसे न्यूक्लियर बम बनाने में होता है। और न्यूक्लियर आपको पता है कि एक ही एक ही एटम से कितने एटम निकलते हैं आगे जब वो ब्लास्ट होता है, तो इसका मतलब इतना ज़्यादा यूज़ नहीं किया जाता। सबसे ज़्यादा इंडिया में यूज़ कोयले का होता है और इसके ऊपर सर्च हो रहा है, न्यूक्लियर एनर्जी के ऊपर सर्च हो रहा है कि इसका फ़ायदा लिया जाए इंडिया में। और आपको तो पता है नेचुरल गैस वो एक बार यूज़ की, मैं तो इसके बारे में discuss कर रहा था कि मतलब जो एनर्जी एक बार यूज़ करते हैं और दोबारा बार यूज़ नहीं कर सकते। तो तो ये थी आपकी non renewable energy. और सबसे ज़्यादा एनर्जी इससे ही प्राप्त कर सकते हैं हम, सबसे ज़्यादा एनर्जी non renewable energy से ही प्राप्त कर सकते हैं, renewable energy से नहीं। वो तो एक सीमित एनर्जी है, मतलब हमें उससे लगातार एनर्जी नहीं मिल सकती। तो दोस्तों ये था आज का टॉपिक हमारा, और आगे हम discuss करेंगे hydro power plant, thermal power plant, diesel power plant और न्यूक्लियर पावर प्लांट। तो ये वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, आपको तो कर देना।
शेयर पता है चैनल और
नेक्स्ट वीडियो में इसके ऊपर मैं आपको एमसीक्यू दूंगा। तो दोस्तों यही था मेरा आज का टॉपिक, कैसा लगा टॉपिक को बता देना।
कमेंट करके आप मेरे को।
Thank you and have nice day.